हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज हम आपका social study marathon class 5 लेने वाले हैं। उससे पहले हमारा 4 लेक्चर कंप्लीट हो चुका है, आप हमारा प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। हमने ट्राई किया कि जितना भी हो सके हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो भी इंपॉर्टेंट आया हुआ है उसका पूरा सीरीज़ एक मैराथन क्लास में आपको बना के देने के लिए, और आपका बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। So thank you so much for giving this platform and this motivation. आपका मोटिवेशन ही हमें और एक वीडियो आपके सामने बनाने का कोशिश हम रह करते हैं, और बड़ा अच्छा लगता है कि आपका कंपनी हमें और मोटिवेट करता है वीडियो और आके ले आने में। तो चलिए सर, आज हम स्टार्ट करेंगे आपका social study marathon class 5। यहाँ पे 50 क्वेश्चंस का सीरीज स्टार्ट होने वाला है। I would suggest you to write 50 questions, write just number, question number 1, question number 2, question number 3, ऐसे आप एक पेज में क्वेश्चन नंबर 50 तक आप लिख लीजिए। Will provide you the questions, आप अपना आंसर लिखिए, then will provide you the answers. उसके बाद फिर आप अपना आंसर क्रॉस चेक करेंगे, then you will get the your final mark. और आपका मार्क्स कितना आ रहा है आउट ऑफ 50 वो आप हमें comment सेक्शन में ज़रूर बोलेंगे। तो चलिए सर, हम सेशन स्टार्ट करते हैं। तो जो नए हैं हमारे इस चैनल में, आई वेलकम यू ऑल. और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख दीजिए। आपका पूरा सोशल स्टडी का, आपका SCERT का लाइन टू लाइन पूरा हम पूरा डिटेल्स एक्सप्लेनेशन भी साइड बाय साइड आपको मिलता जा रहा है, और मैथ्स का रीजनिंग का भी हमारा साइड बाय साइड पूरा लेक्चर बना हुआ है, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो चलिए सर, हम स्टार्ट करते हैं आज का social study marathon class 5। I wish you all the very best and let's start. Question number 1। Question number 1 में क्या बोल रहा है sir, what is the biggest agro based industry in Assam? Agro based industry in Assam होगा, एग्रीकल्चरल रिलेटेड। आपका, आपको पता है ये वाला वेरी इजी क्वेश्चन। हमारे आसाम किस लिए फेमस है आपको पता है। Your right answer is your D, tea industry. फिर नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे। Which district was previously known as Bangmara and Changmai Pathar? कौन से डिस्ट्रिक्ट को बैंगमारा एंड चांगमाई पथार नाम से जाना जाता है? तो राइट आंसर इज your Tinsukia. ये बैंगमारा से हमने ये शॉर्ट ट्रिक बनाया था कि कहीं पे पानी सूख गया, पानी सूख गया तो इसलिए बैंग नहीं मिल रहा है, सूख गया। सूख गया मतलब पानी ख़त्म हो गया। तो अगर पानी ख़त्म नहीं होगा तो ये बैंग मतलब ये बंगाली में फ्रॉग बोलते हैं बैंग को, तो अगर आपका पानी सूख जाएगा तो वहाँ पे आपको फ्रॉग नहीं मिलेगा। तो तिनसुकिया से हमने बनाया था सूख मतलब सूख गया, तो यहाँ पे बैंग नहीं मिलेगा, तो बैंग मारा उस हिसाब से आप शॉर्ट ट्रिक बना के आप याद कर सकते हैं। तो चलिए सर, हम नेक्स्ट क्वेश्चन में जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 3 में क्या बोल रहे हैं देखिए, Atmanusandhan is an autobiography written by. Atmanusandhan is an autobiography कौन लिखे थे सर बोलिए? वेरी इजी क्वेश्चन, आपको पता होगा।
आत्मानुसंधान बुक कौन से कौन लिखे थे सर बोलिए। Right answer is your Homen Borgohain. हम बोलते हैं ना कि मतलब हम होम में रहते हैं तो हमारे मतलब हमें बहुत शांति मिलता है, तो हमारे आत्मा को बहुत शांति मिलता है अगर हम होम अगर घर में रहते हैं तो होम एंड बोरगोहाइन। नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर में क्या बोल रहे हैं सर देखिए, which of the following is true regarding the coals found in Assam? Which of the following is true regarding the coals found in Assam? High ash content, high sulphur content, high moisture content, low volatile matter. बोलिए सर, हमारे आसाम में जो कोयल फाउंड मतलब मिलता है वो किस लिए फेमस है? राइट आंसर इज योर हमारे कोयल का सल्फर कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है। बहुत अच्छा। फिर हम नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे। Guwahati high IIT Guwahati was established in the year, कौन से ईयर पे आईआईटी गुवाहाटी लॉन्च हुआ था? Right answer is your 1994। आप अपना डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से आप याद कर सकते हैं। नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे। The Baisagu festival is celebrated by which ethnic group of Assam? Baisakhi Baisakhi जो मतलब जो फेस्टिवल है ये कौन से ग्रुप आसाम का कौन से ग्रुप सेलिब्रेट करते हैं? बोलिए sir. Right answer is your Bodo. Bodo से आप याद, B for Baisagu, B for Bodo. फिर नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे। Baikho festival is an important festival of, Baikho festival is an important festival of, कौन ये फेस्टिवल बनाता है sir? Right answer is your Rabha. Next हम आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर एट क्या बोल रहा है सर देखिए, who was the first chief minister of Assam? Very easy question, आपको पता होगा। Yes you are right, answer is your Gopinath Bordoloi. फिर नेक्स्ट आगे बढ़िए। Right to information act in India came fully into force in, right to information ये आपका इस बार का एपीएससी का क्वेश्चन है, ये आपका एपीएससी का क्वेश्चन है इस बार का 2021 में जो एपीएससी हुआ था इसका क्वेश्चन प्री में आया हुआ था क्वेश्चन है। Right to information act in in India came into full came fully into force in, right answer is your 2005 में। ये सब तो आपको पता होगा। कौन से मंथ में था सर? अक्टूबर मंथ में था। फिर नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे। फिर नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर टेन में क्या बोल रहे हैं सर देखिए, which of the following wildlife sanctuaries is located in Udalguri district? Udalguri district में आपका कौन सा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मिलता है वो आपको बताना है। बोलिए sir.
उदालगुड़ी में आपका बर्नोडी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मिलता है। तो right answer is your B. फिर नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन। इलेवन में क्या बोल रहा है, Me Dam Me Phi is celebrated annually on, कौन से डेट पे आपका मी दाम मी फाई फेस्टिवल सेलिब्रेट होता है सर बोलिए। मी दाम मी फाई जो मतलब जो आपका सेलिब्रेट करते हैं आपका मिसिंग कम्युनिटी, मिसिंग कम्युनिटी के जो लोग हैं वो इसको सेलिब्रेट करते हैं। देखिए आई आई तो ऐसा मैंने ऐसे बनाया था शॉर्ट ट्रिक। ये होता है आपका थर्टी फर्स्ट जनवरी में आपका होता है, मतलब ईयर का पहला मंथ में और आपका मंथ आपका फ-, पहला मंथ और पहला मंथ का लास्ट डे। बड़ा इंटरेस्टिंग है। मंथ आपका पहला होगा, फर्स्ट होगा, लेकिन डे कौन सा होगा आपका, डे होगा आपका लास्ट। बहुत अच्छा। फिर नेक्स्ट आप क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में देखिए क्या बोल रहे हैं sir, Siang joined by Lohit and Dibang makes which of the following rivers. Very easy question, आपको पता होगा, ये तो आप सबको पता होगा। सियांग जो है ये आपका लोहित और दिबांग मिल के बनाता है कौन सा रिवर, ये आपको बताना है सर बोलिए। Very easy question, you yes you are right, answer is your Brahmaputra. Next हम आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन में क्या बोल रहे हैं सर देखिए, which one was the first capital of Ahom kingdom in Assam. Very easy question, आप सबको पता होगा। Right answer is your Charaideo. Next, Nameri national park is declared as national park in, ये हमने आपको बताया था आपको। नामेरी नेशनल पार्क कब डिक्लेयर किया था सर नेशनल पार्क बोल के? नामेरी हुआ था आपका 1998 और 1990 में हुआ था आपका मानस हुआ था नेशनल पार्क डिक्लेयर। यूनेस्को मिला था 85 में और इस आठ साल बाद आपको नामेरी में मिला। फिर नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे question number 15, Ali Aye Ligang is an agri based festival celebrated by the, ये अली आई लिगांग ये कौन से लोग इसको सेलिब्रेट करते हैं बोलिए सर। आई वर्ड आ रहा है तो obviously answer is your Mising, Mising community लोग इसको सेलिब्रेट करते हैं। बहुत अच्छा। फिर हम आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 16 में क्या बोल रहा है, Pani Dihing bird sanctuary is located in which of the following district. Pani Dihing bird sanctuary is located in which of the following district. Pani Dihing कहाँ पे मिलता है सर बोलिए। देखिए पहले तो आपको ऑप्शन बता देते हैं, right answer is your Sivasagar. हमारा नाम क्या था, पानी दिहिंग है ना सर, पानी दिख रहा है आपको, और सागर में क्या मिलता है, पानी मिलता है। तो मैं तो श्योर हूँ कि आप, आप ऑप्शन देखते ही आप टिक मार देंगे, एक सेकंड भी नहीं लगेगा। यही आप फ़ायदा है कि एक बार शॉर्ट ट्रिक हम याद कर लेते हैं ना, तो ऑप्शन देखने के बाद ही हम, अगर हमें ऑप्शन याद भी नहीं रहता है ना सर, तो हम वो ऑप्शन मतलब शॉर्ट ट्रिक से हम ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। बहुत अच्छा। फिर नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 17 में क्या बोल रहा है देखिए, the first Assamese to compile a dictionary named Hemkosh. Obviously very easy question, नाम से आपको पता चल रहा है।
Right answer is your Hemchandra Barua. आपका ये हेम से तो आपको ये तो समझ में आ गया, हेमचंद्र होगा या फिर हेमचंद्रा होगा, दोनों का हेमचंद्र है, लेकिन एक का टाइटल है बरुआ और गोस्वामी, लेकिन आपको बरुआ लेना है। हेमचंद्र बरुआ होता है, हेमचंद्र गोस्वामी नहीं होता है, हेमचंद्र बरुआ होता है। फिर नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 18 में क्या बोल रहे हैं सर, देखिए, the source of maximum income to Panchayat Raj institution is. Maximum आपका इनकम पंचायत राज में कौन से सोर्स से मिलता है सर, बोलिए। Very easy question, right answer is your government grant से मिलता है सबसे ज़्यादा source of income. Question number 19, who is the author of the famous book Pitaputra? Who is the author of the famous book Pitaputra book कौन लिखे थे सर, ये आपको बताना है। Right answer is your Homen Borgohain. Pitaputra जो बुक है सर ये कौन लिखे थे? होमेन बोरगोहाइन। वे एक्सीलेंट। फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20 में जा रहे हैं सर। क्वेश्चन नंबर 20 क्या बोल रहा है? The first Assamese romantic poem is. The first Assamese romantic poem is. Right answer is your Bon Kuwari. आप इस ऐसे याद कर सकते हैं जी, कोई भी अगर रोमांटिक पोएम वगैरह लिखना है तो यह हम फॉरेस्ट में जाके लिखते हैं ना। पहले पहले क्या लोग क्या होता था, जो लोग मतलब ये जो ऑथर्स वगैरह होते हैं ना, राइटर्स वगैरह होते थे, अपने पुराना मूवी वगैरह में देखे होंगे, ये लोग क्या करते थे, मतलब फॉरेस्ट में जाके कोई डिस्टर्ब ना करे तो अपना कंसंट्रेशन बना रखने के लिए वो लोग फॉरेस्ट में जाके लिखना वगैरह कर, पसंद करते थे। तो फॉरेस्ट का दूसरा नाम क्या है, वन जंगल बोलते हैं ना, वन, वन जंगल, तो बन कुंवरी, इस हिसाब से आप याद कर सकते हैं। नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे, question number 21, the Narayan Narnarayan Setu connects the Pancharatna town with which city? Very easy question. कौन सा सिटी को नरनारायण सेतु आपका पंचरत्ना टाउन और कौन से सिटी को ये कनेक्ट करता है, बोलिए sir. Right answer is your Jogighopa. Very nice. फिर आप नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, the length of Dola Sadiya bridge is. Very easy question, आपको पता होगा वैसे। दोला सादिया ब्रिज का लेंथ कितना है सर, बोलिए। Very easy question and very important also. Right answer is your 9.15 kilometre. बहुत अच्छा। फिर नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे, question number 23, which state was separated from Assam in 1963? 1963 में कौन सा स्टेट आपका असम से सेपरेट हुआ था, बोलिए sir. Right answer is your Nagaland. Next हम आगे बढ़ेंगे, question number 24, the Lachit Barphukan's Maidam is located in. Lachit Barphukan का मैदम कहाँ पे लोकेटेड है सर, बोलिए।
लाचित बरफुकन का है सर जोरहाट में। वेरी नाइस। फिर नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 25 आपके सामने ये रहा। Who was the first chief justice of Guwahati high court? Very easy questions, आपको पता होगा। गुवाहाटी हाई कोर्ट का फर्स्ट चीफ जस्टिस कौन है सर, बोलिए। वेरी इजी क्वेश्चन, आपको पता होगा। Right answer is your R F Lodge. बहुत अच्छा, कोई वेस्टर्न थे। फिर हम आगे बढ़ रहे, question number 26, which one is the state bird of Assam? हमारे असम का स्टेट बर्ड कौन है, कौन सा एनिमल हमारा स्टेट बर्ड है, बोलिए सर। वेरी इजी क्वेश्चन, आप सबको पता होगा। Yes you are right my dear, answer is your white winged wood duck. White winged wood duck, देखिए W W W, white winged wood duck. फिर नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 27 क्या बोल रहे हैं, for how many days captain Wells stayed in Assam? ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी, for how many days captain Wells stayed in Assam, कितने दिन के लिए वो रुके थे सर? वो 17 मंथ्स के लिए वो रुके थे। बहुत अच्छा। फिर नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे, question number 28, who is the first Assamese women I S? First Assamese women I S कौन थे, ये आपको पता होगा, कुछ दिन पहले ही उनका डेथ हुआ था, ये कोरोना पीरियड के टाइम पे। Right answer is your Parul Das. Right answer is your Parul Das. Next हम आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 29। 29 में क्या बोल रहे हैं sir, who was the first to start the system of land surveying in Assam? ये हमने आपको शॉर्ट ट्रिक देके हमने आपको पढ़ाया था और ये बड़ा अच्छा शॉर्ट ट्रिक हमने बनाया था, लेकिन बहुत मज़ा भी आने वाला है। हाँ, right answer is your Gadadhar Singha. तो हमने ऐसे याद किया था, ये जो हमारा जो होता है ना, ये गदा बोलते हैं जो, मतलब वो जो आपका क्या बोलते हैं, जो लाठी बोलते हैं ना, लाठी बोलते हैं ना, तो ये वाला आपका वो वाला अपना वो जो छड़ी वगैरह लाठी वगैरह पकड़ पकड़ के वो पूरा लैंड सर्वे कर रहा था। तो गदा सिंह, गदाधर सिंघाने ने गदा पकड़ पकड़ के लैंड सर्वे किया था, हम इससे शॉर्ट ट्रिक बनाए थे। Next question number 30, how many maximum members are elected from Assam in Rajya Sabha? Very easy question, आपको पता होगा। राज्यसभा में हमारा 7 होता है और लोकसभा में उसका डबल होता है, तो दैट इज़ योर 14। ये कितना बार रिपीट हुआ होगा। अच्छा, काफ़ी स्टूडेंट्स ये कुछ एक क्वेश्चन, मतलब एक दो आप में से उन्होंने बोला था ना कि मतलब, अ, कुछ क्वेश्चंस रिपीट हो रहा है, तो ये रिपीट वाला क्वेश्चंस नहीं लेने के लिए सर एक्चुअली क्या होता है ना, जब हम मतलब, क्या बोलते हैं, एक्चुअली क्या होता है, हम इसका क्वेश्चंस ना इतना ditto one by line by line हम उसका क्रॉस चेक नहीं करते, हमारे पास तो इतना टाइम ही नहीं होता है। हम क्या करते हैं, मतलब हमारा जो राइटर ये होता है ना, जो ये हमारा टीम मेंबर को है, जो टीम में है ऑफिस में जो है, तो उन, उन, उनको हम क्या करते हैं, डायरेक्ट प्रोवाइड करा देते क्वेश्चन पेपर, तो उस हिसाब से वो अपना पेपर बना के हमें दे देते, हम डायरेक्ट पेपर लेके आपके साथ डिस्कस कर लेते हैं। तो सर हमारा मतलब इतना टाइम नहीं होता है कि मतलब हम पूरा क्रॉस चेक करें कि कौन सा पहले ये क्वेश्चन आया हुआ है, कौन से प-, लेक्चर में, कौन सा मैराथन में हमने डाला है, तो ये हमारे लिए क्रॉस चेक करना पॉसिबल ही नहीं है, टाइम ही नहीं है इतना, है ना सर। तो अगर एक दो क्वेश्चन आपका 50 क्वेश्चन सीरीज़ में, ये ऑब्वियसली ये स्टैटिक सेक्शन है, ये आपका रिपीट होना ही होने वाला, होने वाला है। एक दो क्वेश्चन, चार पांच क्वेश्चन रिपीट हो रहा है तो क्या प्रॉब्लम है, होने दीजिए, हमारे लिए तो अच्छा है ना, रिवाइज होगा। अब छोटी मोटी बात के लिए आप गुस्सा हो जाते हैं सर, गुस्सा नहीं करेंगे। चलिए फिर अगला वाला आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर 31 आपके सामने ये रहा। Who was known as Vikramaditya of Kamrup? Very आसान, आपको पता होगा। नर नारायण को क्या बोलते थे? विक्रमादित्य ऑफ कामरूप। बहुत ही अच्छा। फिर क्वेश्चन नंबर 32 क्या बोल रहे हैं? Kanaklata Barua was killed while she was trying to hoist the tricolour in which police station? Kanaklata Barua martyr हुए थे हमारे आसाम से, आपको पता होगा। अब ये क्वेश्चन बोल रहा है कि कौन से पुलिस स्टेशन में इनका ये हुआ था, आपको पता होगा, वेरी वैसे ही आपको पता होगा। बोलिए सर क्या होगा? Right answer is your Gohpur incident. आप सबने पत-, आप सबने सुना ही होगा, आप सबको पता होगा। तो वो गोहपुर में आपका जो आपका इंसिडेंट हुआ था उसी से मतलब उनका फिर वो मतलब वो उनका डेथ टू सेंटेंस दे दिया था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 33 में क्या बोल रहे हैं sir? Hamren is the headquarter of which one district? Hamren, Hamren is the headquarter of which one district? कौन से डिस्ट्रिक्ट का हेडक्वार्टर है हमरेन? बोलिए sir. Very easy question, right answer is your West Karbi Anglong. Karbi Anglong का आपका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? हमरेन, हमरेन जो भी बोलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 34 आपके सामने ये रहा। In which year Cotton College was established? Very easy question. Cotton College हमारा इंडियन इंडिपेंडेंस से पहले हुआ था। आपको बताना है कि वो कौन से वार पे हुआ था। वैसे ऑप्शन तो सभी पहले का ये दिया हुआ है, लेकिन फिर भी आपको याद करके बताना है। Right answer is your 1901। Next हम आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 35 क्या बोल रहा है सर? क्वेश्चन नंबर 35 बोल रहा है the rain forest research institute in Assam situated in is located. कहाँ पे है सर रेन फॉरेस्ट हमारा? हमारा रेन फॉरेस्ट research इंस्टीट्यूट हमारे आसाम में कहाँ पे है सर बोलिए? Right answer is your Jorhat. Jorhat में वो जोरहाट में आपका रेन research इंस्टीट्यूट है। फिर नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे। The railway the railway road length in Assam is approximately, बोलिए सर कितना है हमारा रेल रोड अराउंड कितना किलोमीटर का है सर बोलिए? Right answer is your 2434। जी ये कितना मैजिकल नंबर है ना, 2 भी आ गया, 234। तो इसको कैसे लिखा? 2 4 एक बार आया, 2 के साथ एक बार 4 आया और 3 के साथ और एक बार 4 आया। इसी शॉर्ट ट्रिक के साथ याद कर सकते हैं। चलिए सर हम नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 37 में क्या बोल रहा है? Question number 37, which Assamese writer is also known as Upanyas Samrat? किन्हें उपन्यास सम्राट बोला जाता है बोलिए सर?
Right answer is your Rajanikanta Bordoloi. Rajanikanta Bordoloi को क्या बोलते थे? उपन्यास सम्राट बोला जाता है। नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे। Question number 38, Halodhiya Chorai Baudhan Khai won the National Film Award for the best feature film in the year. कौन से ईयर में हालोदिया चौराए बाउधन खाए को नेशनल अवार्ड मिला है, आपको बताना है। बोलिए sir. Right answer is 1998। अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा था 1998 में क्या हुआ था सर, नामेरी जो नेशनल पार्क है, नामेरी जो ये वाला, ये नहीं, नामेरी नेशनल पार्क को नेशनल, नामेरी को नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया था 1998 में। बहुत अच्छा, फिर हम आगे बढ़ेंगे। Who is appointed as first ever sports ambassador of Assam? Very easy question, आपको पता होगा। Yes you are right, answer है आपका हिमा दास। फिर नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 40 क्या बोल रहा है? The novel Avijatri was written by. Avijatri novel कौन लिखे थे सर, बोलिए। Question number 40, the novel Avijatri was written by. Right answer is your Nirupama Borgohain. Next हम आगे बढ़ेंगे। Question number 41, which Sikh guru build the famous gurdwara in Dhubri town? Very important question. Which Sikh guru build the famous gurdwara in Dhubri town? Dhubri town में आपका कौन सा गुरुद्वारा बना था, कौन बनाए थे, ये आपको बताना है सर, बोलिए। Very easy question, right answer is your Guru Tegh Bahadur. आपने ये नाम सुने होंगे। गुरु तेग बहादुर ने गुरुद्वारा इन धुबरी टाउन में बनाए थे। फिर नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे। Question number 42, who directed the Assami, Assamese film Shakuntala? Shakuntala आपका मूवी कौन डायरेक्ट किए थे सर, बोलिए। वेरी इजी क्वेश्चन। शकुंतला आपने नाम बहुत सुने होंगे और जितना फेमस नाम इतना famous character. Answer is your Bhupen, Bhupen Hazarika. Next question number 43, the first tiger reserve of Assam is. Very easy question. First tiger reserve of Assam is. Tiger reserve आपका कौन से नेशनल पार्क के साथ टैग किया था सर, बोलिए। वेरी इजी क्वेश्चन, आपको पता होगा, that is Manas is known for tiger reserve. Next question number 44, the biography Smritir Tirtha is written on the life of. Smritir Tirtha is written on the life of.
On the life of Nabin Chandra Bordoloi, Nabin Smriti Tirtha. Next question number 45, the bridal dress of Bodo is called. Very important question. The bridal dress of Bodo का जो आपका ब्राइडल जो ड्रेस होता है उसका नाम क्या है सर, बोलिए। Right answer is your Salamata. Right answer is your Salamata. बहुत अच्छा। Next question number 46, in which year Sattriya is recognised as a classical dance by Sangeet Natak Akademi? कौन से ईयर में आपका सत्रिया को एक क्लासिकल डांस डिक्लेयर किया संगीत नाटक अकादमी में? Sir right answer is your 2000। Next हम आगे बढ़ेंगे question number 47, Baidima is a traditional dance of. आपको ऑप्शन से दिख रहा है ये आपका डिमा वर्ड से क्या आया, डिमासा वर्ड आया। तो Baidima is a traditional dance of Dimasa. बहुत अच्छा। फिर नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे question number 48, Hono Puja is celebrated by, कौन करते हैं sir? Hono Puja is celebrated by कौन करते हैं सर, बोलिए। Right answer is your Deori, option is your B. फिर नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 49 आपके सामने ये रहा, बोलिए मैडम 49 का क्या है? The first Ankiya Nat written by Shankar Deva, the first Ankiya Nat written by Shankar Deva is, बोलिए सर 49 का आंसर क्या है? Right answer is your B, Chinnayatra. Right answer is your Chinnayatra is your right answer. Next हम आगे बढ़ेंगे, आज का लास्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, question number 50, the Kujai Ghor in in Hajong community is referred to. Kujai Ghor जो आप, आपका हाजोंग में है, हाजोंग कम्युनिटी है, ये किस चीज़ को रेफर करता है ये आपको बताना है। और ये मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ, आप हमें comment सेक्शन में ये ज़रूर इसका आंसर बोलेंगे सर। और I hope आपका ये सीरीज़ आपको अच्छा लगा होगा। आपको ये सीरीज़ कैसा, कैसा लगा आप हमें comment सेक्शन में ज़रूर बोलेंगे। और आपका इस रेस्पॉन्स देख के ही हम आगे सोचेंगे कि आपका और ये सीक्वेंस आगे कंटिन्यू करें कि ना करें, क्योंकि SCERT के उप-, SCERT based previous year question मैंने इतना नहीं देखा, काफ़ी दिक्कत होता है इसको ढूंढ के आपके सामने लाने में, काफ़ी मतलब पूरा research करना पड़ता है, तो इसके बाद ही फिर मतलब you know questions बनता है। तो हम कोशिश कर रहे हैं जितना हो सके हमारे साइड से आपको पूरा प्रोवाइड कराने के लिए। और आपका प्रिपरेशन देख के भी हमें बहुत अच्छा लगता है कि हाँ, I am sure कि you know आपका प्रिपरेशन बहुत अच्छा चल रहा है और आप लगे रहिए और लास्ट तक हम पूरा अच्छे से पूरा जोश और एनर्जी के साथ हम लास्ट तक ये प्रिपरेशन को अच्छे ले जाएंगे। हम इतना मानते हैं कि मतलब you know preparation never go in vain. कभी आपका प्रिपरेशन वेस्ट नहीं जाएगा। ऊपर मतलब ऊपर वाला हमारा काम, हमारा प्रिपरेशन का ज़रूर कोई एक पॉजिटिव आउटपुट देंगे। तो आप अपना प्रिपरेशन और अच्छा बेटर बनाइए और टेंशन मत लीजिए। हम बहुत अच्छे मार्क के साथ, एक अच्छा मेरिट लिस्ट के साथ और एक अच्छा डिपार्टमेंट ज्वाइन करने वाले हैं। तो जाते जाते अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख दीजिए, लाइक और शेयर करना ना भूलें और अपने फ्रेंड सर्कल के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। इसी के साथ हम आपका विदा लेते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।